अंक पुईलानो नौरक्पनो खुलूंग मां स्कांगिया फारो खुलूंखा जोतन नननो मंच में हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्य मंद्री जी योगी आदेतिनाज जी हमारे तुरुपुरा के मुख्य मंद्री जी डॉक्टर मानिक शाहा जी हमारे चित्त महराज यहां में जो हमारे राज्य सरकार से कैबिनेट में जो मंत्री है सब का नाम नहीं लूँगा लेकिन सब हमारे ही है हमारे होदा ओक्रा है हमारे सामने में जो MLA's है, Dignitory's है सब का नाम नहीं ले रहा हूं बहुत लम्बा हो जाएगा लेकिन सब को मेरा साधर पढ़ाम, सब को मेरे तरफ से पढ़ाम मैं जादा समय नहीं लूँगा लेकिन क्योंकि हमारे जो लोग यहां में उपस्ते थे आपको हमारे मुखी मंत्री जी का बात भी सुनना है तुर्पुरा के बारे, क्योंकि यह nationally टेलकास्ट भी हो रहा है मैं तुर्पुरा के बारे कुछ कहना चाहता हूँ तुर्पुरा एक ऐसा राज्य है जो स्वाधीन तुर्पुरा के नाम से जाना जाता था मुगल आये, अंग्रेज आये, लेकिन त्रिपुरा स्वाधी नहीं रहा ना मुगल ने हमें शिकस्त किया, ना अंग्रेज हमें उनके वसल बना सके ऐसा क्यूं हुआ? इसके पीछे भी एक गहरा सोच है राजनीती सिर्फ दिखावे से नहीं होता है एक अंदर में भी एक मजबूती रहना चाहिए मुझसे पहले जो प्रवक्ता थे, उन्होंने काफी कुछ कहा है आज त्रिपुरा का एक अलग कल्चर है आज से 500 साल पहले मेरे ही पर दादाओं ने शूजा के लिए मस्जिद बनाया हमारे यहां में शंभूच आक्मा है, मेरे ग्रैंट फादर ने बुद्ध मंदर बनाया और त्रिपुरा सुंदुरी का रक्षा भी हमने मरते दम तक हम सब ने किया यह त्रिपुरा का एक कल्चर है आज के दिन हमें ऐसा कुछ नहीं कहना चाहिए क्योंकि पडोस में बंगलादेश है आज अगर हम कुछ तालियों के लिए अगर हमने कुछ कह दिया तो हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि हमारे जनजाती भाई हमारे हिंदू भाई बहन जो बंगलादेश में है आज यहां से कोई भी बयान अगर जाएगा तो उनको मुद्दा मिलता है हमारे माइनॉरिटीज जो बंगलादेश में उनकी उपर रत्य चार करने के लिए तो जो भी कहना है जो भी करना है बोल के नहीं करना है दिल के अंदर मजबूती रखना है मैंने देखा है कि आज जो चित्तो महराज ने यहां में मंदिर का निर्मान किया है मैं चित्तो महराज को नमन करता हूँ I respect you, तुमारा जी. मुखी मंत्री जी भी है यहां में हमारे तुरुपुरा के. उनका भी सोच हमारे सोच से मिलता है. और आपने मुझे एक दर्ख्वास भी की थी, कि यहां में तुरुपुरा में एक अच्छा जमीन दिया जाए, कि आप यहां में एक अच्छा सा English Medium School खोले. मैं चाहता हूँ, क्योंकि हमारे मुखी मंत्री जी भी यहां में है और उनका दिल बहुत बड़ा है. हम लोग काउंसिल से, राज्य सरकार से, आपको English Medium School खोलने के लिए जगा देंगे और मैं अपने व्यक्तिकत तरफ से भी आपको साहता करूँगा, कि एक अच्छा सा English Medium School आए, जहां में हमारे जनजाती जो बच्चे हैं, उनको भी एक अच्छा सा अफसर मिले, कि वो जिन्दगी में आगे बढ़े. ये मेरा दर्ख्वास्थ है, और हम करेंगे. आज के दिन, मैंने देखा है कि हमारे ट्राइबल एरियाज में स्कूल की कमी है. जो लोग इतना बयान देते हैं, वो लोग स्कूल नहीं खोलते, वो लोग हस्पताल नहीं खोलते. और अगर हम अपने next generation को, अपने बच्चे को, अपने माबाप को अच्छा सा चिकित्सा नहीं दे पाएंगे जनजाती एरियाज में. स्कूल नहीं दे पाएंगे, जहां से बच्चे का शिक्षा अच्छा हो, तो उनको कल नौकरी मिले. अगर हम ये सब नहीं दे पाएंगे, तो हिंदू बोलकर हिंदू का दिखावा क्या करना? अगर करना है, तो कीजिए, आज तक मैंने सुना है, मैंने देखा नहीं है. चित्तो महराज जी, अगर स्कूल खोल रहे हैं, तो ये मेरा धर्म बनता है, मेरा कर्तव ये बनता है, मेरा दायत तो बनता है, कि मैं उनको हेल्प करूँ. बयान से नहीं होगा, करना होगा. यहां में मैंने दो तीन चीज और देखा है, तुरुपुरा का एक जो कल्चर है, हम, हमारा जो धर्म है, आप मात्रुप्र सुन्दुरी को देख लीजे, हमारा खार्ची होता है, केर होता है, बुईसू होता है, संग्रुमा होता है, हम लोग सब एक संग मिल जुल कर, बैट कर खाते हैं. मैंने ये दूसरे जगे में नहीं देखा है, लेकिन आज भी मैं देखता हूँ, जब हमारे घर में, राजबाडी में जब पूजा होता है, तो फकीर बाबा आकर नमाज भी पढ़के जाता है, सुरक्षा करता है मंदिर और मूर्तियों का, ये हमारा कल्चर है, आज हमारे चौदर देखता, जो हमारा चौदर देखता है, वहां में हमारे पुजारियों को आज भी ठीक से हम पैसा नहीं दे पाते हैं, स्टेट गवर्मेंट इनको चलाता है, लेकिन हमको भी सोचना चाहिए, कि हम अपने लोगों के लिए क्या कर रहे हैं, हम दूसरे के बारे बात कर रहे हैं, अपने लोगों के बारे क्या कर रहे हैं? शक्ति अंदर से आता है, औजार से नहीं आता है शक्ति, और यही बात मैंने हमारे उग्रबंदी को कहा, औजार से शक्ति आप दिखा सकते हैं, लेकिन असली शक्ति अंदर से आता है और वो शक्ति होता है, आप विचार करें, आप सोचें, कि अगर देश को आगे बढ़ाना है, राज्य को आगे बढ़ाना है, तो हिंसा से कुछ नहीं होगा, देश को अगर आगे बढ़ाना है, शिक्षा से कुछ मिलेगा, शिकित्सा से मिलेगा, विवस्ता को बदलना पड़ेगा, और अगर विव लालच है आज हम कमजोर क्यूं हुए हैं लालच के लिए एगो के लिए जलन है और अगर हम अपने गरीब भाई बेहन जो गाउं में रहते हैं उनके बारे सोच नहीं सकते हैं तो ये पग ये पोस्ट ये सिंगहासन पूरा जिन्दगी नहीं रहता है ये मैं जानता हूं मैंने देखा है तो हमारा दायत्त कर्तव ये बनता है कि हम अपने लोगों के बारे चिंता करें उनके लिए हम उनका भवश्य अच्छा बनाएं यहां में हमारे मंत्री हैं सब लोग बैठे हैं मैं जानता हूं कि मुक्य मंत्री के साथ आप लोग काम कर रहे हैं लेकिन काम को हमको आगे और बढ़ाना है और मैं आशा करता हूं कि आप हमारे मुक्य मंत्री का हाथ को और मजबूत करेंगे मैं करूंगा आपको भी करना होगा क्योंकि हमां हमें अगर राज्य को आगे बढ़ाना है अगर राज्य को आगे बढ़ाना है तो हमको सबका साथ सबका विकास करना पड़ेगा और सबका साथ सबका विकास अगर तला से भी बहार होना चाहिए और मैंने देखा है कि हमारे उत्तरब्रदेश के मुख्यमंदी जी आए हैं, मैंने उनसे कहा कि मुझे समय दीजिए मेरे माता जी जो राजमाता है वो आपसे मिलना चाहते हैं, तृपुरा में भी अपना बनारस में तृपुरा घाठ है, ये तृपुरा का महाराजा था जिस ने बनारस हिंदू युनिवरस्टी में योगदान दिया, हम लकिंबुर खेरी से आते हैं, मेरी माँ, वहां में भी मंदर है, वो भी हम चाहते हैं कि आप देखभाल कीजिए, क्योंकि मंदर का अगर कोई देखभाल नहीं करेगा, तो मूर्ती करकर मंदर का चलाना क्या मतल बनता है, मैं चाहता हूँ कि आप उनका जिम्मवारी ले, आज बंगला देश में भी हमारे बहुत मंदर है, आज उनका देखभाल कोई नहीं कर रहा है, मुझे चिंता वहां का भी है, हमारे जो अल्पसंक्यक हैं वहां में, उनके बारे भी हमें चिंता है, और हमें आने व सोच कर समझ कर कुछ कदम लेना चाहिए जिसमें हमारे आलपसंख्यक हिंदू बंगाली हो, ट्राइबल हो, चाक्मा हो, बुदिस हो, क्रिस्टियन हो, उनका भी सुरक्षा मिलना चाहिए बंगलादेश में. The idea of India is created with सबका साथ सबका विश्वास. The idea of India is that of a culture, of a civilization. A civilization cannot be equated with your diet. यहां में हम, हमारे पुजारी लोग, पाठा मंग्सों घाते हैं, मच्छी घाते हैं, कहीं और में कुछ और होता है. हर हिंदु धर में भी बहुत अलग-अलग cultures हैं. हम लोग माकाली का पूजा करते हैं. मैं जब South India में जाता हूँ, वहां में कुछ और है. हिंदु धर्म को आप एक नजरिये से नहीं देख सकते हैं. अलग-अलग नजरिये से देखना पड़ता है. इसके लिए तो इतने देवता हैं. जब मैं नेपाल जाता हूँ, वहां में अलग रकम का एक आयूजन होता है. तो हमें अपना धर्म को समझना चाहिए. उसके बाद हमें समझाना चाहिए. हमेशा क्या होता है, मैंने देखा है. विनाशकाल, विप्रीद, बुद्धी, हम खुद तो नहीं समझ पाए, लेकिन दूसरे को समझने के लिए हम रास्ता दिखाते हैं. मैं अनुरोद करता हूँ हमारे चित्त महराज को, कि मंदिर में आप सब का स्वागत कीजिए. जब मंदिर में हम आएंगे, जब हम मंदिर को देखेंगे, जब भोग सब को मिलेगा, तभी ईश्वर का आशिरवाद हमारे उपर आएगा. ये परंपरा है त्रिपुरा का. यहां में जाती जन जाती हम सब को, हम सब ईश्वर का प्रात्ना भी करते हैं, और हम सब को शांती का मतलब भी समझना चाहिए. आखिर में मैं सब का धन्यवाद करना चाहता हूँ, आप लोग जन्होंने और और आगनाईजिंग कमिटी से आपने मुझे यहां में निमंतरन दिया, आपने इतना आधर दिया, मैं सब को धन्यवाद कहना चाहता हूँ, I love you, आपने इतना प्यार मुझे जो दिया है, मैं इस मंच में बैठा हूँ, यह आपका प्यार है, यह सत्ता का पावर नहीं है, यह आपका प्यार है, और यह मैं समझ सकता हूँ, मैं महसूस भी कर सकता हूँ, यहां में हमारे जो चांटाईज है, होदा है, ओकरा है, चोधरीज है, हमारे जो समाजपती हैं, मैं आपको भी, आप लोगों को बहुत लोग भूल जाते है बुबागरा आपको नहीं भूलेगा हमेशा आपको आदर करेगा आप लोगों के लिए ही यह आप लोगों के लिए ही हम लोग यहां में हैं हम अपना जड़ को पहचानते हैं we know our roots we know our culture and we will preserve and protect our culture but we will not destroy other people's lives यह मेरे माँ बाप में मुझे समझाया मेरे माँ ने समझाया मेरे पिताजी ने समझाया कि धरम को सुरक्षा करो लेकिन किसी के उपर आक्रमन मत करो आपका ताकत आपका शक्ती अंदर से मिलेगा औजार से नहीं मिलेगा यही मैं कहकर सब को बलाए ब्लेस एवरीवन बलाए नो हमबाए थैंक यू